Welcome to V classes guys. दोस्तों आज के सेशन में हम लोग Books and authors से रिलेटेड टॉप 50 क्वेश्चंस करने वाले हैं, जो most important for all government competitive exam से रिलेटेड होगा। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां से सटीक क्वेश्चंस बनने के चांसेस ज़्यादा हैं। देखिए मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं दोस्तों कि एक और सेशन होगा जो Books and authors से रिलेटेड एक और सेशन लाने वाला हूँ। तो आप दोनों सेशन को पूरा देखने के बाद जो है वो आप श्योर हो जाना कि हंड्रेड परसेंट जो है वो आपने Books and author से कंप्लीट कर ली, ठीक है। तो इसके बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि it after that nothing out of it, ठीक है। तो इसके बाद जो है आपको कुछ भी uh, कहीं से भी Books and authors की जो है वो क्वेश्चंस देखने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। दोस्तों सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं ये बोलना चाहूँगा कि दोस्तों अभी जो है आ, मेरे चैनल पे कौन कौन सी वीडियोस डले हैं वो मैं नहीं बोल सकता, बस इतना बोल सकता हूँ कि all all government competitive exam से रिलेटेड जो है वीडियोस बहुत सारे डले हुए हैं। तो आप जब तैयारी करते हो किसी भी competitive exams की तो आप मेरे चैनल पे जाके Playlist को देख सकते हो दोस्तों, वहाँ से बेनिफिट उठा सकते हो। तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो। तो चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं दोस्तों, ठीक है। पहला क्वेश्चन जो है कि who wrote the famous book we the people. तो वी द पीपल के जो है वो पुस्तक के लेखक कौन है आपको ये बताना है, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों कि पहले का डी ऑप्शन देख रहे हो कि नानी पालकी वाला, ठीक है। तो देखिए मैं कुछ जो है वो आपको ट्रिक्स देना चाहता हूँ। देखिए ट्रिक्स कुछ नहीं होता, ठीक है, ट्रिक्स कुछ नहीं होता, ट्रिक्स का याद कर करके आप पागल हो जाओगे। तो इससे अच्छा ये है कि कुछ कुछ ना कुछ क्वेश्चंस और आंसर से कोरिलेट होना चाहिए, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो ट्रिक कुछ नहीं होता, ट्रिक है कि आपको खुद से समझना पड़ता है, ठीक है। ट्रिक यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे कि वी द पीपल है, ठीक है, तो वी द पीपल है तो नानी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो नानी के पीपल मतलब नानी के हम बच्चे हैं, तो नानी के पीपल मतलब कि वी द पीपल नानी पालकी वाला, ठीक है। तो आपको इस बात को जो है वो ध्यान में रखना है और कोरिलेट करके आप याद कर सकते हो, ठीक है। और दोस्तों ये सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो आप जो है वो सेशन को शुरू से अंत तक जरूर देखो और बेनिफिट उठाओ। दोस्तों सेकंड क्वेश्चन आप देख सकते हो, देखिए सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों कि who is the author of book 1984। तो 1984 के जो लेखक हैं दोस्तों, ऑथर हैं वो कौन है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन देख रहे हो कि जॉर्ज ऑरवेल, ठीक है। जॉर्ज ऑरवेल जो है दोस्तों वो उन्नीस अस्सी फोर पुस्तक के लेखक हैं, 1984, ठीक है। तो जॉर्ज ऑरवेल, ठीक है, आपको याद रखना है, ओके। इसमें तो कोई ट्रिक नहीं है दोस्तों, बस आगे बढ़ते हैं। बस आपको खुद से कोरिलेट करके क्वेश्चन से और आंसर से जो है वो याद करने की कोशिश करना है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन आप देख सकते हो, which of the following is not written by Munshi Premchand. तो मुंशी प्रेमचंद के द्वारा जो नहीं लिखा गया दोस्तों उसके बारे में बताना है। यहाँ पे दिया गया दोस्तों कि गबन है, गोदान है, ठीक है, और यहाँ पे मानसरोवर देख रहे हो, गाइड है। तो यहाँ पे जो है दोस्तों गाइड नहीं लिखा हुआ है। आपने बहुत बहुत पहले से मुंशी प्रेमचंद के बारे में आपने सुना होगा। तो ये जो है वो गाइड नहीं लिखा हुआ है, गबन लिखा हुआ है, गोदान लिखा हुआ है, मानसरोवर लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कि फॉरबिडन वर्सेस, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो कि फॉरबिडन वर्सेस के जो ऑथर हैं दोस्तों वो कौन है।
तो अबू नुवास, ठीक है, अबू नुवास हो जाएंगे दोस्तों। फॉरबिडन वर्सेस पुस्तक के जो लेखक हैं वो अबू नुवास हो जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो है आ, कभी ना कभी आस्क्ड क्वेश्चन है, मतलब पूछे गए क्वेश्चन है किसी ना किसी एग्जाम में, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि आस्क्ड क्वेश्चंस हैं और प्लस जो है वो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आपके एग्जाम्स में सटीक आने वाले हैं, आप सेशन को गौर से देखो, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन को देखते हैं कि the lead character in the film the Bandit Queen has been played by. तो ये बैंडिट क्वीन में जो मुख्य किरदार द्वारा निभाया गया, किसके द्वारा जो निभाया गया दोस्तों आपको ये बताना है, ठीक है। द बैंडिट क्वीन, तो जो मुख्य किरदार है जिन्होंने निभाया है दोस्तों उनके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो वो जो थे दोस्तों सीमा विश्वास, तो सीमा विश्वास का जो था दोस्तों मुख्य किरदार का था, ठीक है, और उन्होंने जो है वो मुख्य किरदार निभाया। तो द बैडमिंटन क्वीन से याद रखना है सीमा विश्वास जी, ठीक है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों कि which of the following books has been written by Vikram Seth, ठीक है। तो विक्रम सेठ के द्वारा जो है दोस्तों uh, जो है कौन सी पुस्तक लिखी गई है तो आपको ये बताना है, ओके। तो ये जो है दोस्तों ए सुटेबल बॉय, ठीक है, ए सुटेबल बॉय लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है, विक्रम सेठ के द्वारा, ओके। तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं दोस्तों। और दोस्तों यहाँ जो है वो फिफ्टी प्लस क्वेश्चन हैं, तो आप जो है इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। सेवन क्वेश्चन है दोस्तों कि who wrote the line a thing of beauty is a joy forever, ठीक है। तो a thing of beauty is a joy forever जो है दोस्तों ये जो पंक्ति है किनके द्वारा लिखी गई है, तो देखिए हिंदी में भी बोल देता हूँ दोस्तों, सौंदर्य चीज़ हमेशा के लिए खुशी है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें, ये जो लाइन है दोस्तों कि इन्होंने बोला है, ठीक है। तो ये जो आप देख सकते हो कि जॉन किट्स, तो जॉन किट्स के द्वारा बोला गया है दोस्तों कि a thing of beauty is a joy forever, सौंदर्य की चीज़ हमेशा के लिए खुशी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो इसमें है कि who has written the book my frozen turbulence in Kashmir, तो my frozen turbulence in Kashmir पुस्तक के लेखक कौन है आपको ये बताना है, ओके। तो इसका जो आंसर आने वाला दोस्तों वो आप देख सकते हो कि जगमोहन जी, ठीक है। तो जगमोहन जी जो है वो my frozen turbulence in Kashmir के लेखक हैं, ठीक है। तो बस आपको इतनी सी बात जो है वो ध्यान में रखनी है। तो पुस्तक है और पुस्तक आपको पढ़नी चाहिए दोस्तों, पुस्तक जो बुक्स वगैरह होते हैं वो पढ़नी चाहिए। बुक्स पढ़ने से क्या होता है कि आपकी जो नॉलेज है वो ग्रोथ करेगी, गेन करेगी, हर चीज़ को गेन करने की जो है वो कैपेसिटी आप में सबसे ज़्यादा होगी। तो आपको जो है वो बुक्स पढ़ने चाहिए, आ, किसी भी टाइप्स के बुक्स हों तो आप आपके जो कॉम्पिटिटिव competitive exam से रिलेटेड थोड़ी सी हट के कुछ और बुक्स आप यूज़ किया करो, ठीक है। तो आपको जो है नॉलेज डे बाय डे आपको जो है ग्रोथ होने लगेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन में है कि the book to live और नोट लिव, ठीक है। तो ये जो है टू लिव और नोट लिव पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों, आपको ये बताना है। मैं आपको बताया दोस्तों कि यहाँ जो डी ऑप्शन देख रहे हो कि नीरज सी चौधरी, तो नीरज सी चौधरी हैं दोस्तों जो टू लिव और नोट लिव, ठीक है, पुस्तक के लेखक हैं, आपको याद रखना है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन में है दोस्तों कि दोस्तों आप टेन क्वेश्चन देख सकते हो कि भारत में पहला टेलीविज़न जो है टेलीविज़न कार्यक्रम कहाँ प्रसारित किया गया था। तो दोस्तों ये कहाँ पे नहीं होगा, ये कब होगा, ठीक है, तो कब प्रसारित है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों कि ये जो है आप 1959 देख रहे हो, तो जो उन्नीस सौ उनसठ में है दोस्तों भारत में पहला टेलीविज़न जो कार्यक्रम हुआ था दोस्तों यहाँ जो है वो प्रसारित हुआ था। आपको बस इतनी सी बात को ध्यान में रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। इलेवंथ क्वेश्चन है, a voice for freedom is a book written by. तो दोस्तों आपको बताना है कि ए वॉइस फॉर फ्रीडम किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा कि नयनतारा सहगल, ठीक है। तो बी ऑप्शन देख रहे हो कि नयनतारा सहगल के द्वारा जो है दोस्तों ए वॉइस फॉर फ्रीडम लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि who is the father of English poetry. तो इंग्लिश पोएट्री के जनक कौन माने जाते हैं? अंग्रेजी, अंग्रेजी कविता, अंग्रेजी कविता के जो जनक माने जाते हैं दोस्तों वो है चौसर। यहाँ पे आप देख सकते हो कि चौसर जी हैं जो अंग्रेजी कविता के जनक माने जाते हैं। तो इंग्लिश पोएट्री के जो जनक है दोस्तों वो चौसर माने जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो लोकप्रिय टीवी धारावाहिक नीम का पेड़। तो नीम का पेड़ जो है दोस्तों वो किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों वो आ, राही, राही मासूम राजा, ठीक है, राही मासूम राजा जो है दोस्तों इनके द्वारा जो है नीम का पेड़ लिखा हुआ है। और ये जो है क्वेश्चन दोस्तों रिपीटेड क्वेश्चन है, दैट मीन्स जो है ये आस्क्ड क्वेश्चन है, तो आपको इस बात को ध्यान में रखना है, ये एक्सपेक्टेड भी हो सकता है, ठीक है। नीम का पेड़ राही मन, राही मासूम राजा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो फोर्टीन क्वेश्चन है कि वार एंड पीस, तो वार एंड पीस के जो लेखक हैं दोस्तों वो कौन है, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि ये जो है वो लियो टॉल्स्टॉय, ठीक है, लियो टॉल्स्टॉय जो है दोस्तों वार एंड पीस के लेखक हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, जल्दी से कर लेते हैं कि which of the book was written by Graham Greene, ठीक है। तो ग्राहम ग्रीन के द्वारा जो है दोस्तों कौन सी पुस्तक लिखी गई है आपको ये बताना है, ओके। तो ये जो है दोस्तों द पावर एंड ग्लोरी, तो द पावर एंड ग्लोरी जो है दोस्तों ग्राहम ग्रीन के द्वारा जो है वो लिखी गई है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और sixteen question, George Bernard Shaw the great dramatist was, तो महान नाटककार जॉर्ज बर्नार्ड शॉ जो है दोस्तों वो कौन थे, तो आपको ये बताना है, ओके। तो यहाँ पे जो ऑप्शन देख सकते हो कि एन आयरिशमैन, आयरिशमैन थे दोस्तों, ठीक है। महान नाटककार जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ये जो थे दोस्तों आयरिशमैन थे, आपको बस इतनी सी बात याद में रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन है कि मृच्छकटिका वाज रिटन बाय, तो मृच्छकटिका किसके द्वारा लिखी गई है दोस्तों, ठीक है। ये भी क्वेश्चन जो है दोस्तों आस्क्ड क्वेश्चन है, तो कहीं ना कहीं जो है competitive exams में पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो सेवनटीन के बी आप देख रहे हो कि सुद्रक्का, ठीक है। तो सुद्रक्का जी हैं जो आ, मृच्छकटिका के लेखक हैं, उनके द्वारा जो है वो लिखी गई है, आपको याद में रखना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटीन क्वेश्चन है दोस्तों कि the famous book Anand Math was authored by. तो आनंद मठ के जो आ, लेखक हैं दोस्तों, जो किसके द्वारा लिखी गई है, इस आनंद मठ जो पुस्तक है दोस्तों ये किसके द्वारा लिखी गई है, और ये भी क्वेश्चन आज के क्वेश्चन है दोस्तों, और इजी क्वेश्चन है, दैट मीन्स रिपीटेड क्वेश्चन हैं, बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी ऑप्शन देख रहे हो कि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ठीक है। तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा जो दोस्तों आनंद मठ की रचना करी गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, नाइनटीन क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों कुछ एक्सप्लेनेशन के बारे में जान लेते हैं। देखिए आनंद मठ जो है दोस्तों इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखिए 1952 में हिंदी पेट्रियोटिक हिस्टोरिकल फिल्म आई थी, जिसका जो डायरेक्शन किया हुआ था हेमा गुप्ता के द्वारा, ठीक है। और ये आनंद मठ के ऊपर ही आधारित था दोस्तों, ठीक है, ये मूवीज था, ठीक है। तो इसमें जो है जो लिखा गया है दोस्तों बंगाली रिटर्न थे हमारे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी, जो 1882 में इन्होंने लिखा हुआ था, ठीक है। और दोस्तों ये जो फिल्म जो है वो इसकी फिल्म जो फिल्माया गया है दोस्तों ये सन्यासी रेवलियन के तौर पे फिल्माया गया था, ठीक है। और जिसकी जो स्थान थी दोस्तों, ठीक है, eighteen century in eastern India, तो ईस्टर्न इंडिया के खासकर सेंटर में जो है वो इसका जो है दिखाया गया, फिल्माया गया है, स्पेशली बंगाल के लिए, ठीक है। स्पेशली बंगाल में जो है वो इस फिल्म को फिल्माया गया है, तो आप इस चीज़ को याद रखना। और चलिए ठीक है, बस इससे इतना ही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो है कि who directed the film 1942 a love story. तो 1942 जो है दोस्तों 1942 ए लव स्टोरी का निर्देशन कौन किया है, किन्होंने किया है, आपको ये बताना है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो है वो विधु विनोद चोपड़ा, तो बी ऑप्शन देख रहे हो कि विधु विनोद चोपड़ा जी हैं जो 1942 ए लव स्टोरी का जो है डायरेक्टेड किया था, डायरेक्शन किया था। तो आपको बस इतनी सी याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 20 क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें है कि प्रसिद्ध कथन के लेखक कौन है, वह सरकार सबसे अच्छी है जो कम से कम शासन करती है, ठीक है। The government is the best which governors least, ठीक है। तो माने वह सरकार सबसे अच्छी है जो कम से कम शासन करती है। ये जो कथन है दोस्तों कौन से लेखक के द्वारा बोली गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ऑप्शन देख सकते हो डी ऑप्शन की हेनरी डेविड थोरियो, ठीक है। हेनरी डेविड थोरियो जो है दोस्तों इनके इनके द्वारा जो है वो लिखी गई थी। तो आपको जो है बस ये कथन बोली गई थी, आपको बस इतनी सी याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ट्वेंटी वन क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। इसमें जो है कि निम्नलिखित में से कौन सी अंग्रेजी फिल्म हिंदी में डब होने वाली पहली फिल्म थी। तो देखिए अंग्रेजी फिल्म जो थी दोस्तों सबसे पहली बार जब हिंदी में डब हुई थी तो कौन सी मूवी थी, तो ये जो थी दोस्तों अलादीन। तो अलादीन मूवी है दोस्तों जो अंग्रेजी, देखिए ये जो है फिल्माया गया था अंग्रेजी में, लेकिन जो है दोस्तों इसको जो है वो हिंदी में डब किया गया था अलादीन, ठीक है। तो इसको, इसकी बात को ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि who wrote the book reminiscences of the Nehru age, reminiscences of the Nehru age पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों, आपको ये बताना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो ट्वेंटी टू का सी देख सकते हो कि एम एम ओ मथाई, ठीक है। तो एम ओ मथाई थे दोस्तों जो reminiscences of the Nehru age जिन्होंने लिखा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों अगर सेशन सही लग रहा है तो, ठीक है। तो यहाँ पे आप ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन देख सकते हो कि Aurobindo was the author of, ठीक है, अरबिंदो जो है वो के लेखक कौन है दोस्तों, आपको ये बताना है, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का जो क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों वो सावित्री, ठीक है, डी ऑप्शन आप देख सकते हो, ठीक है, सावित्री जी हैं दोस्तों जो अरबिंदो के लेखक हैं। आपको बस इतनी सी बात जो है ध्यान में रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर क्वेश्चन देख लेते हैं कि जो है which of the following is a biography of the lady Mountbatten, तो निम्नलिखित में से कौन लेडी माउंटबेटन की जीवनी है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ए ऑप्शन देख रहे हो कि Edwin Mountbatten a life of her own, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों कि जो लेडी माउंटबेटन की जीवनी है, आपको बस जो है इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन देख लेते हैं। In which year was the All India Radio setup, All India Radio की स्थापना जो है दोस्तों वो किस वर्ष करी गई थी? तो ये जो है वो नाइनटीन थर्टी सिक्स, तो नाइनटीन थर्टी सिक्स में जो है दोस्तों ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना करी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, who directed the film Sardar, तो सरदार, uh, सरदार का जो है दोस्तों निर्देशक कौन है सरदार मूवी के? तो देखिए इसका जो ऑप्शन होने वाला दोस्तों केतन मेहता, केतन मेहता जी हैं जो सरदार के डायरेक्शन थे, डायरेक्शन किया हुआ था, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन देख लेते हैं कि who said God helps those who help themselves, किसने कहा था भगवान उनकी मदद करते हैं जो खुद की मदद करते हैं, ओके। तो ये बहुत अच्छी लाइन है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों आ, मैं आपको बता दूं कि ये जो है सी ऑप्शन देख रहे हो कि अल्जर्नोन सिडनी, तो अल्जर्नोन सिडनी जो है दोस्तों उन्होंने कहा था कि भगवान उनकी मदद करते हैं जो खुद की मदद करते हैं, ठीक है। God helps those who help themselves, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। और ट्वेंटी एट क्वेश्चन है कि the film Salaam Bombay was directed by, तो जो फिल्म सलाम बॉम्बे का निर्देशन कौन किया है दोस्तों आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला दोस्तों वो मीरा नायर, मीरा नायर हैं दोस्तों, ठीक है। तो मीरा नायर हैं जो सलाम बॉम्बे के निर्देशन करती जिन्होंने किया हुआ था, ठीक है। तो डायरेक्टर जो थे दोस्तों वो मीरा नायर थे सलाम बॉम्बे के, ठीक है। ये क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं दोस्तों, तो आपको जो है इसके बारे में भी ध्यान रखना है, हो सकता है कि रिपीट कर दे। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन में है दोस्तों देख रहे हो कि Alice in Wonderland the famous TV serial is based on a book written by, प्रसिद्ध टीवी धारावाहिक एलिस इन वंडरलैंड किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, ठीक है। तो किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक पर आधारित है, ओके, आपको ये बताना है। तो ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन का जो है डी ऑप्शन देख रहे हो कि लेविस कैरोल, ठीक है, लेविस कैरोल जो है दोस्तों तो इस पुस्तक के ऊपर जो है वो आधारित है एलिस इन वंडरलैंड, ठीक है। आपको बस इतनी सी बात ध्यान में रखनी है, एक टीवी सीरियल थी। थर्टी क्वेश्चन देखते हैं कि the owner of Star TV is, तो स्टार टीवी के जो ऑनर हैं दोस्तों वो आ, कौन है, आ, तो आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसके जो ऑप्शन हो जाएंगे वो ए ऑप्शन हो जाएगा रूपर्ट, रूपर्ट मर्डोच, ठीक है। तो रूपर्ट मर्डोच जो है दोस्तों वो स्टार टीवी के आ, मालिक हैं। कभी कभी क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछता है दोस्तों, ठीक है। तो आपको जो है इस, इस तरीके के क्वेश्चंस को आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन है दोस्तों The gathering storm is written by, तो द गैदरिंग स्टॉर्म किसके द्वारा लिखी गई है? तो थर्टी वन का जो राइट आंसर वो ए हो जाएगा, विंस्टन चर्चिल। तो विंस्टन चर्चिल के द्वारा जो है दोस्तों द गैदरिंग स्टॉर्म लिखा गया है, तो ये फेमस है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है और इनके बारे में भी और भी बुक्स के बारे में पूछा गया है, तो आपको ध्यान में रखना है विंस्टन चर्चिल के बारे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। थर्टी टू क्वेश्चन है कि टेलीविजन धारावाहिक चरित्रहीन निम्नलिखित में से किस लेखक के प्रसिद्ध उपन्यास पर आधारित है? ओके, तो ये जो है दोस्तों स्टार चंद्रा चट्टोपाध्याय के ऊपर जो है दोस्तों ये उपन्यास जो है वो आधारित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। थर्टी थ्री क्वेश्चन देख लेते हैं, कार्यक्रम ज्ञानी वाणी किसके द्वारा प्रसारित किया गया था? ठीक है, तो ज्ञानी वाणी जो है दोस्तों ब्रॉडकास्टेड जो है वो किसके द्वारा करी गई थी? तो ये जो है दोस्तों बी ऑप्शन ए आई आर, तो ऑल इंडिया रेडियो आप समझते हो ए आई आर, ठीक है, ऑल इंडिया रेडियो, ठीक है, इसके द्वारा जो है दोस्तों ज्ञानवाणी जो है वो प्रसारित करी गई थी, ठीक है, सब आपको याद ध्यान में रखनी है। थर्टी फोर क्वेश्चन देख लेते हैं कि who is the author of the book my experiment with truth, ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार दोस्तों रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है और ये जो क्वेश्चन दोस्तों वो जो है आपको हमेशा से ध्यान में रखना ज़रूरी है, ठीक है। तो देखिए मैं बोलना चाहता हूँ कि महात्मा गांधी के जो द्वारा जो है लिखी गई थी पुस्तक, ठीक है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, ठीक है, तो इसके जो लेखक हैं दोस्तों वो महात्मा गांधी जी हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty five thirty five question है कि who is the writer of Swami and friends, तो स्वामी एंड फ्रेंड्स के लेखक कौन है दोस्तों आपको ये बताना है। तो थर्टी फाइव का जो ऑप्शन डी देख रहे हो आर के नारायण, तो आर के नारायण के द्वारा जो है दोस्तों वो स्वामी एंड फ्रेंड्स लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे है कि the naked face is a very popular big book is written by, तो द नेक्ड फेस एक बहुत लोकप्रिय पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों कि जो है ऑप्शन सी देख रहे हो कि सिडनी शेल्डॉन, तो सिडनी शेल्डॉन के द्वारा जो है दोस्तों ये द नेक्ड फेस लिखा हुआ है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि the author of controversial book Lajja is a citizen of, तो विवादास्पद पुस्तक लजा के लेखक किस देश के नागरिक हैं आपको ये बताना है। ओके, तो थर्टी सेवन का आप ये सी ऑप्शन देख रहे हो कि बांग्लादेश, तो बांग्लादेश के जो है वो लेखक थे लजा, लजा के लेखक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और थर्टी एट क्वेश्चन देख लेते हैं कि इतिहास की पहली किताब द्वारा लिखी गई थी, the first history book was written by, तो इतिहास की जो पहली बुक है दोस्तों वो लिखी गई है, वो किसके द्वारा लिखी गई है आपको ये बताना है, ठीक है। तो थर्टी एट का बी ऑप्शन देख रहे हो कि हीरोडोटस, तो हीरोडोटस हैं दोस्तों, ठीक है, हीरोडोटस, हीरोडोटस हैं दोस्तों, इनके द्वारा जो है वो इतिहास की पहली किताब जो है वो लिखी गई थी। और दोस्तों ये भी क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछे जाते हैं, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, थर्टी नाइन क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें कि a secular agenda is a book written by, तो ए सेकुलर, ए सेकुलर एजेंडा किसके द्वारा लिखी गई है आपको ये बताना है। तो थर्टी नाइन का जो आप ये ऑप्शन देख रहे हो अरुण, अरुण शौरी, ठीक है। तो अरुण शौरी जो है दोस्तों, अरुण शौरी हैं, इनके इनके द्वारा जो है दोस्तों ए सेकुलर एजेंडा लिखा गया, ठीक है। आपको बस इतनी सी बात, बात ध्यान में रखनी है। चलिए फोर्टी क्वेश्चन कर लेते हैं। फोर्टी क्वेश्चन है दोस्तों, in which language did doctor Masti Venkatesh Iyengar write, किस भाषा में डॉक्टर मस्ती वेंकटेश अयंगर लिखा है आपको ये बताना है, ओके। तो फोर्टी, फोर्टी का जो है दोस्तों डी ऑप्शन देख रहे हो कन्नड़, तो कन्नड़ लैंग्वेज में जो है दोस्तों वो डॉक्टर मस्ती वेंकटेश अयंगर ये लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और फोर्टी वन क्वेश्चन है दोस्तों कि the book named three decades in parliaments in is a collection of the speeches of, तो यहाँ पे देख सकते हो कि थ्री डिकेड्स इन पार्लियामेंट नामक पुस्तक के किसके भाषणों का संग्रह है। तो जो है ये जो है ऑप्शन आने वाला दोस्तों ये ए बी वाजपेयी, तो ए बी वाजपेयी के द्वारा जो है दोस्तों आ, इस पुस्तक जो है दोस्तों भाषणों का संग्रह है, इनके जो है थ्री डिकेड्स इन पार्लियामेंट नामक पुस्तक जो है दोस्तों इनके भाषणों का संग्रह है। तो आपको बस इतनी सी बात ध्यान में रखनी है। फोर्टी टू क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है। Who said man is political animal, मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है, ये किसने कहा था? तो दोस्तों ये जो है बी ऑप्शन देख रहे हो कि अरिस्टोटल, तो अरिस्टोटल के द्वारा जो है दोस्तों ये कहा गया था कि मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है। और ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आस्क्ड क्वेश्चन है, क्वेश्चन है पूछा गया दोस्तों, ठीक है। तो चलिए, और दोस्तों सेशन सही लग रहा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और आप मेरे वीडियोस के Playlist में जा सकते हैं, क्योंकि मैं जो हूँ वो ऑल गवर्नमेंट competitive exams की तैयारी करवाता हूँ, ठीक है। तो आप मेरे सारे सेशन को देख सकते हो, आप प्ले Playlist में विजिट कर विजिट करके दोस्तों आप देख सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, यहाँ जो है फोर्टी थ्री क्वेश्चन देख लेते हैं कि the famous character Pickwick was created by, तो प्रसिद्ध चरित्र पिकविक किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो फोर्टी थ्री का जो डी ऑप्शन देख रहे हो चार्लेस डिकनेस, तो चार्लेस डिकनेस के द्वारा जो है दोस्तों पिकविक जो है वो लिखी गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है the general happiness is the end of the state, who said this, सामान्य सुख राज्य का अंत है, यह किसने कहा था दोस्तों, ठीक है। तो आप ये ऑप्शन देख सकते हो बी ऑप्शन बेंथेम, तो बेंथेम के द्वारा जो है दोस्तों ये कहा गया था कि the general happiness is the end of the state, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फोर्टी फाइव क्वेश्चन देख लेते हैं कि sports channel a monthly video magazine has been launched by, sports channel एक मासिक वीडियो पत्रिका किसके द्वारा शुरू की गई है, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है ना दोस्तों ए ऑप्शन कपिल देव, तो कपिल देव के द्वारा जो है दोस्तों स्पोर्ट्स चैनल एक मासिक वीडियो पत्रिका है जो इनके द्वारा जो है वो शुरू करी गई थी, ठीक है। चलिए फोर्टी सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है कि शर्लक होम्स, तो शर्लक होम्स जो है दोस्तों इसकी इसके रचयिता हैं कौन है आपको ये बताना है, ठीक है। आपने बहुत सुना होगा दोस्तों शर्लक होम्स, ठीक है। तो शर्लक होम्स के जो है वो आ, किन्होंने क्रिएट किया हुआ है आपको ये बताना है, ओके। तो ये जो ऑप्शन देख रहे हो कि ऑथर कोनन डेल, ठीक है, डोयल, आर्थर कोनन डोयल, तो इनके द्वारा जो दोस्तों शर्लक होम्स के रचयिता हैं, ठीक है, आपको बस इतनी से याद रखनी है। शर्लक होम्स जो है दोस्तों ऑथर कोनन डोयल के द्वारा जो है वो लिखी गई है, ठीक है। तो शर्लक से आप याद कर सकते हो डोयल, शर्लक डोयल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। फोर्टी सेवन क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए फोर्टी क्वेश्चन में, फोर्टी सेवन क्वेश्चन में है who directed the famous TV serial Tandoori Nights. तो प्रसिद्ध टीवी सीरियल तंदूरी नाइट्स के जो निर्देशन है वो कौन है? तो देखिए फोर्टी सेवन का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी ऑप्शन देख रहे हो जॉन एमिली, ठीक है। तो जॉन एमिल जो है दोस्तों, जॉन एमिल जो है वो तंदूरी नाइट्स के निर्देशन है, ठीक है। चलिए फोर्टी एट क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्टी एट क्वेश्चन क्वेश्चन में है कि we who is the author of book We Indians. तो वी इंडियंस पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो सी सी ऑप्शन देख रहे हो, खुशवंत सिंह। तो दोस्तों ये जो है खुशवंत सिंह जी हैं जो जिन्होंने वी इंडियंस वी इंडियंस के लेखक हैं, पुस्तक के लेखक हैं, आपको इस बात को ध्यान में रखना है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो ये सवाल पूछ सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। फोर्टी नाइन क्वेश्चन है दोस्तों कि India of our dreams is a book written by. तो इंडिया ऑफ आवर ड्रीम्स किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो ये जो लिखी गई है दोस्तों एम वी कामत के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो एम वी कामत के द्वारा जो है वो इंडिया ऑफ आवर ड्रीम्स लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। फिफ्टी क्वेश्चन है कि who is the author of the book preparing for the twenty first century. Preparing for the twenty first century पुस्तक के लेखक कौन है? तो फिफ्टी का जो ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो पाउल केनेडी, ठीक है। तो पाउल केनेडी है दोस्तों जो है वो preparing for the twenty first century के लेखक हैं, ठीक है। और ये भी ये क्वेश्चन है दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है बिकॉज ऑफ जो है दोस्तों आ, ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं और ये भी क्वेश्चन जो है वो कभी ना कभी आस्क्ड क्वेश्चंस रहे हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। और दोस्तों हमने जो है फिफ्टी प्लस एड ऑन किया है, दैट मीन्स जो है एक और क्वेश्चन है, दैट मीन्स जो है टू क्वेश्चन, फिफ्टी टू क्वेश्चन जो है वो टोटल था, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है दोस्तों कि यहाँ पे देख सकते हो कि which of the film is directed by mister Buddhadev Gupta. तो बुद्धादेव गुप्ता द्वारा जो है निर्देशित कौन सी फिल्म है आपको ये बताना है। देखिए यहाँ डी ऑप्शन देख रहे हो कि चारा चार, ठीक है। तो चारा चार जो है दोस्तों श्री बुद्धदेव गुप्ता द्वारा जो है वो निर्देशित फिल्म थी। तो आपको बस इतनी सी बात याद याद रखनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। फिफ्टी टू क्वेश्चन देख लेते हैं कि आ, Neela Chand which on the which won the question है कि Neela Chand which won the Vyas Samman for 1992 is written by. तो उन्नीस सौ बानवे के लिए व्यास सम्मान जीतने वाली नीला चांद किसके द्वारा लिखी गई है आपको ये बताना है। तो देखिए फिफ्टी टू का जो क्वेश्चन आंसर हो जाएगा दोस्तों वो शिव प्रसाद सिंह। तो शिव प्रसाद सिंह के के जो द्वारा जो दोस्तों नीला चांद लिखा गया है, ठीक है। तो आपको बस इतनी से ध्यान में रखने की नीला चांद जो है दोस्तों वो शिव प्रसाद सिंह के द्वारा लिखी गई है, ओके।
तो चलिए, तो दोस्तों ये जो है आज का सेशन बहुत ही शानदार रहा, आपने आई होप कि आपने बहुत कुछ गेन किया होगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ से जो है हमारे सेशन से हमेशा से गेन होते ही रहते हैं हर किसी चीज़ की। आप चाहे किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हो, ओके, आप किसी भी गवर्नमेंट competitive exams की तैयारी कर रहे हो तो आपको मेरे चैनल पे विजिट करना चाहिए और चैनल पे विजिट करके दोस्तों Playlist को आपको चेक करना चाहिए। तो हर, आ, हर जो है वीडियोस आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और भी मेरे वीडियोस के बारे में अपडेट जानने के लिए दोस्तों आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है। तो आप, आप मेरे चैनल पर नए हो तो लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।